हेलो दोस्तों, मैं हूं सुरजीत, आप लोगों को हमारा यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को L.C.M मतलब Least Common Multiple यानी लघुत्तम समापवर्त्य और H.C.F मतलब Highest Common Factor यानी महत्तम समापवर्त्य का बारे में पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। दोस्तों Least Common Multiple उसको लोएस्ट कॉमन मल्टीपल भी बोल सकते हैं, मतलब शॉर्ट में L.C.M। दोस्तों उसको हिंदी में लघुत्तम समापवर्त्य बोला जाता है और बंगाली में उसको लसागु बोला जाता है, मतलब लघिष्ठ साधारण गुणितक। दोस्तों H.C.F यानी Highest Common Factor जो है उसको महत्तम समापवर्त्य बोलता है और बांग्ला भाषा में उसको গরিষ্ট সাধারণ উৎপাদক यानी गोसाऊ या तो গরিষ্ট সাধারণ গুননীয়ক मतलब गोसागु भी बोला जाता है। सबसे पहले यहाँ पर बता देता हूँ दोस्तों L.C.M में होता क्या चीज़ है। देखिए दोस्तों नाम से ही पता चलता है, लोएस्ट लघुत्तम, लघिष्ठ मतलब सबसे छोटा वैल्यू होना चाहिए, समय स्मॉलेस्ट वैल्यू। उसके बाद दोस्तों कॉमन मतलब साधारण मतलब फॉर ऑल, सबके लिए एप्लीकेबल होना चाहिए, सबके लिए प्रयोज्य होना चाहिए। तो ये हो गया दोस्तों आपका कॉमन। और उसके बाद नेक्स्ट टर्म जो है दोस्तों मल्टीपल, मल्टीपल मतलब गुणितक मतलब डिविजिबल, किसी नंबर से विभाज्य है मतलब पूर्ण रूप से डिविजिबल है, मतलब भाग करने से पूर्ण रूप से उसका मिल जाता है, उसका आंसर जो है इंटीजर नंबर आता है। तो दोस्तों ये Least Common Multiple यानी L.C.M क्या चीज़ होता है, for some given number it is, that means L.C.M is the smallest value among all the multiples of the given numbers. मतलब कुछ संख्याओं का जितना भी गुणितक है वो सबका बीच में सबसे छोटा गुणितक जो है, सबसे छोटा डिविजिबल वैल्यू जो है उसको ही बोला जाता है। That means it is the smallest value divisible by all the given numbers. कहने का मतलब है दोस्तों कितना भी संख्या हो जाए, दो तीन चार पाँच जितना भी संख्या हो जाए, सभी संख्याओं का जितना भी मल्टीपल से गुणितक है उसमें से सबसे छोटा जो है, जैसे दोस्तों सपोज यहाँ पर आप लोगों को दिखा देता हूँ मल्टीपल्स ऑफ सिक्स, मतलब सिक्स का गुणितक क्या क्या हो जाता है, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, इस तरह चलते रहेगा। मल्टीपल्स ऑफ एट सपोज तो क्या हो जाता है, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, इस तरह करके जाते रहेगा। मल्टीपल्स ऑफ ट्वेल्व तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, इस तरह चलते रहेगा।
सपोज दोस्तों आपको बोला गया है कि ये जो सिक्स, एट और ट्वेल्व है इसका L.C.M कितना होगा, Least Common Multiple कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जितना भी गुणितक है तीनों संख्या का सभी गुणितक में यहाँ पर ढूंढिए क्या क्या चीज़, मतलब सबसे छोटा ऐसा कौन सा संख्या है जो भी कॉमन होना चाहिए, तीनों में रहना चाहिए, तो यही हो जाएगा। जैसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है ट्वेंटी फोर तीनों में है और सबसे छोटा है, उससे ज़्यादा और उससे छोटा और ऐसा कोई संख्या नहीं है जो तीनों में है, इसलिए ये ट्वेंटी फोर हो गया ये तीनों संख्याओं का L.C.M यानी लघुत्तम समापवर्त। दोस्तों पहले बता देता हूँ how to find LCM of integers, मतलब किसी भी संख्या का स्वाभाविक संख्या जो सब होता है वो सब का L.C.M किस तरह निकाला जाता है। जैसे दोस्तों suppose find out the LCM of six eight twelve, तो दोस्तों यहाँ पर पहले मैं दिखा दिया हूँ डायरेक्टली इंस्पेक्शन मेथड यूज़ करके कि ट्वेंटी फोर होता है इसका आंसर। अभी दिखा देता हूँ इसका प्रोसेस। दोस्तों ऐसे दो तरीके से इसका सोल्यूशन निकाला जाता है, एक होता है बाई फैक्टराइजेशन उत्पादक विश्लेषण करके उत्पादक का हिसाब से, और एक होता है भाग पद्धति से, सरल भाग पद्धति से। यहाँ पर देखिए दोस्तों six equal to two into three लिखा जाता है, एट को फैक्टराइजेशन करने से टू इंटू टू होता है, उसके बाद टू होता है, और ट्वेल्व को फैक्टराइजेशन करने से two into two into three होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों जितना भी टर्म है कॉमन हो या नहीं हो सारा एक साथ लिख दीजिए। यहाँ पर दोस्तों पहला टू है तीनों में कॉमन है, दूसरा टू दो में है इसलिए फिर टू लिख दीजिए, उसके बाद और एक दो बच गया और उसके बाद तीन जो है दोनों में है, ये गुना कर दीजिए, देखिए ट्वेंटी फोर आ गया। इसका मतलब है जितना पीस टर्म है सभी को कॉमन हो या नहीं हो, अगर कॉमन है तो सही है, नहीं भी है तो सही है, फिर भी वो सब सबको एक एक बार लेके गुना कर दीजिए, ये आंसर निकल गया। इसको बोलता है मेथड ऑफ फैक्टराइजेशन, उत्पादक पद्धति से। अभी देखिए दोस्तों ये भाग पद्धति से देखिए सिक्स एट ट्वेल्व को टू से पहले डिवाइड किया तो थ्री फोर सिक्स, फिर टू से डिवाइड किया, जिसको डिवाइड नहीं जाता है, भाग नहीं जाता है, उसको डायरेक्टली सेम टू सेम उतार दीजिए नीचे, इस तरह भाग करते भी करते जाइए और लास्ट में दोस्तों सभी भागफलों का एकदम लास्ट तक पूरा गुना कर दीजिए, ये देखिए सेम आंसर ट्वेंटी फोर आ गया है। सपोज दोस्तों आपको बोला गया है कि find LCM of thirty six, forty eight और सेवेंटी टू, ये तीनों संख्या का छत्तीस, अड़तालीस और बहत्तर, ये तीनों संख्या का L.C.M कितना होता है, लघुत्तम समापवर्त क्या होता है। तो दोस्तों फैक्टराइजेशन प्रोसेस से पहले दिखा देता हूँ। ये देखिए थर्टी सिक्स को आप लोग फैक्टराइजेशन में थोड़ी मतलब जिसको बोलता है प्राइम नंबर फैक्टराइजेशन, पहले टू से डिवाइड करते रहिए, फिर थ्री से, फिर फाइव से, इस तरह करते रहिए। तो यहाँ पर दिखा जाएगा thirty six equal to two into two into three into three होता है, forty eight equal to two into two into two into two into three होता है, seventy two equal to two into two into two into three into three होता है। मतलब आप फैक्टराइजेशन में उसको कन्वर्ट कर दीजिए डिवाइजन प्रोसेस से। अभी दोस्तों जितना पीस नंबर है सभी को एक एक बार बैठाते रहिए, कॉमन हो या नहीं, अगर तीनों में कॉमन है फिर भी सही है, अगर दोनों में कॉमन है फिर भी सही है, अगर एक में है फिर भी सही है, लेकिन आपको सभी पीस जितना भी पीस नंबर यहाँ पर है, ये मैं दिखाई दे रहा हूँ, ये देखिए ये Two into two into two into two into three into three इसका आंसर हो गया। मतलब जितना पीस नंबर है सभी को लिखना है। अगर तीनों में कॉमन है तो एक ही बार लिखना है, अगर दोनों में कॉमन है फिर भी एक बार लिखना है, अगर किसी में कॉमन नहीं है सिर्फ एक में ही है फिर भी एक बार ही लिखना है। अभी दोस्तों प्रूफ करके दिखा देता हूँ। ये देखिए 144 आया इसका रिजल्ट। इसका कहने का मतलब है, देखते हैं कि जो तीनों संख्या दिया हुआ है ये तीनों संख्या से ये डिविजिबल है कि नहीं, भाग पूरा मिल जाता है कि नहीं। ये देखिए 36 से भी ये 4 बार जाता है, 48 से भी डिवाइड करने से ये 3 आंसर आ जाता है। अगर हम लोग दोस्तों 72 से 144 को अगर डिवाइड करते हैं फिर ये देखिए 2 बार जाता है, मतलब 2 आंसर आ जाता है। इसका मतलब है तीनों संख्या से ये 144 को भाग जाता है। इसीलिए दोस्तों ये जो तीनों संख्या है, तीनों संख्या का L.C.M 144 ही सही है, मतलब सबसे छोटा भाग जाने वाला संख्या है। अभी देखिए दोस्तों इसको इस तरह भी लिख सकते हैं पावर का हिसाब से, two square into three square, जो पहला संख्या 36 है two square into three square, उसके बाद 48 को two to the power four into three, उसके बाद जो नंबर है इसको 72 को हम लोग two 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 cube into three square लिख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जितना बेस है वो सब बेस लिख दीजिए और बेस का हाईएस्ट पावर मल्टीप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर 2 बेस का हाईएस्ट पावर 4 है और 3 बेस का हाईएस्ट पावर 2 है, ये सबको एक साथ गुना कर दीजिए, ये 144 आंसर आ गया, मतलब सेम टू सेम आंसर आ गया। दोस्तों ये सेम ही प्रोसेस है, इसको भी फैक्टराइजेशन ही बोलता है, लेकिन पावर सिस्टम में लिख के, मतलब घात का हिसाब से लिख के उसके बाद सभी बेस, जितना बेस है, जितना भूमि है, जितना आधार है, सभी आधार लिखना है और उसके साथ साथ सभी आधार का हाईएस्ट घात जितना है, हाईएस्ट पावर जितना है उतना लिखना है। जैसे यहाँ पर मैं दिखाया 2 का हाईएस्ट पावर जितना था 4 बेटा और 3 का हाईएस्ट पावर जितना था ये बेटा के उसके बाद गुना कर दिया। इसका मतलब है L.C.M दोस्तों क्या होता है, multiplication of all bases taking the highest power. जितना भी बेस है सब बेस को मल्टीप्लाई कर दीजिए, गुना कर दीजिए, टेकिंग हाईएस्ट पावर मतलब बड़ा घात लेके, सबसे बड़ा घात जो है, सबसे बड़ा जो पावर है वो लेके। अभी दोस्तों बाय डिवीजन प्रोसेस पहला जो क्वेश्चन था L.C.M ऑफ 36, 48 और 72, ये तीनों का हम लोग आंसर निकाला था 144। दोस्तों यही क्वेश्चन को मैं डिवीजन प्रोसेस से, मतलब भाग पद्धति से इसका L.C.M किस तरह 144 आता है कि नहीं, ये मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों तीनों को एक साथ बैठा दीजिए, उसके बाद डिवाइड करते रह जाइए। किसी दो संख्या में अगर भाग जाए फिर भी सही है, अगर तीनों में भाग चला जाए तो कोई बात नहीं। दोस्तों ये देखिए टू एटीन जा थर्टी सिक्स, टू ट्वेंटी फोर जा फोर्टी एट, टू थर्टी सिक्स जा सेवेंटी टू, इस तरह पहले 2 से, उसके बाद नहीं जा रहा तो 3 से, फिर 5 से, इस तरह प्राइम नंबर से, मौलिक संख्या से भाग करते जाइए और सबसे लास्ट में पूरा फर्स्ट से लास्ट तक सारा को, सारा टर्म को एक साथ गुना कर दीजिए। जितना भी प्राइम नंबर यहाँ पर मिला है, जितना पीस नंबर है, सभी को एक साथ गुना कर दीजिए। गुना करने का बाद में ये जो कैलकुलेशन का रिजल्ट जो आता है यही आंसर हो जाएगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा, डिवाइड करने का टाइम में किसी दो संख्या में भी जाने में काम चल जाएगा। अगर तीनों में जाए, जितना भी संख्या है अगर सभी को भाग दिया जाए तो अच्छा है, लेकिन अगर कम से कम दो संख्या में जाना पड़ेगा, सिर्फ एक संख्या में जाने से भाग करने से नहीं होगा।
तो दोस्तों L.C.M ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, अभी कोई एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का L.C.M किस तरह निकाला जाता है मैं दिखा देता हूँ। मतलब बीजगणितीय राशि जिस सबको बोलता है, जिस सब में एक्स वाई जेड ये सब रहता है और उसके साथ साथ संख्या भी रहता है, ये सबको एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन यानी बीजगणितीय राशि बोलता है दोस्तों। तो आपको अगर बीजगणितीय राशि दी गया है, जैसे यहाँ पर two x to the power five y cube, उसके बाद twenty eight x square y to the power six, thirty two x y, उसके बाद forty x cube y square, उसका L.C.M निकालने के लिए दिया गया है। तो दोस्तों सभी को पहले फैक्टराइजेशन कर दीजिए। यहाँ पर two x to the power five y cube, ये तो सही है, इसको फैक्टराइजेशन में और छोटा नहीं कर सकते और लघु रूप उसका है नहीं, लघुत्तम रूप नहीं है। अब twenty eight x square x to the power six को two into two into seven into x square y to the power six लिख सकते हैं। थर्टी टू एक्स वाई को two into two into two into two x y लिख सकते हैं। फोर्टी एक्स क्यूब वाई स्क्वायर को two into two into two into five x cube y square लिख सकते हैं। अभी दोस्तों L.C.M निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको सभी को पावर का हिसाब से लिख दीजिए। पहला है two x to the power five y cube, फिर नेक्स्ट में है two square seven x square y to the power six, उसके बाद है two to the power four x y, उसके बाद जो संख्या है ये है two cube into five x cube y square. यहाँ पर देखिए दोस्तों तीनों में बेस टू का नंबर है, इसलिए बेस टू वाला नंबर बैठाऊंगा, लेकिन पावर हाईएस्ट होगा। यहाँ पर हाईएस्ट टू का पावर हाईएस्ट पावर फोर है, इसलिए two to the power four into यहाँ पर देखिए सेवन एक बेस है, एक पीसी है तो एक बार बैठा दिया, फाइव भी एक बेस है, एक पीसी है तो इसलिए एक बार बैठा दिया। और यहाँ पर दोस्तों एक्स एक बेस है लेकिन इसका हाईएस्ट पावर जो है थ्री है, इसलिए एक्स क्यूब लिख दिया। और वाई का हाईएस्ट पावर दोस्तों यहाँ पर सिक्स है, इसलिए वाई बेस लेके उसका हाईएस्ट पावर जो है सिक्स ले लिया। सभी मतलब चारों संख्या में से हाईएस्ट पावर ले लिया, ये जो आंसर निकल गया। इसी तरह ही दोस्तों कोई सा भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन यानी बीजगणितीय राशि का L.C.M आप निकाल सकते हैं। पहले उस राशि को फैक्टराइजेशन करना है, मतलब उत्पादक में तोड़ना है, उसके बाद सभी बेस का हाईएस्ट पावर लेके आपको सब एक साथ गुना कर देना है, मतलब मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका आंसर आ जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर जैसे twelve x square into x plus one, thirty x to the power five into x square minus one, fifty x cube into x minus one. यहाँ पर देखिए दोस्तों इसको करने से ट्वेल्व, इसको पहला पीस को इस तरह लिखा जाएगा two square into three x square into x plus one, second term जो है सेकेंड राशि जो है उसको लिखा जाएगा two into three into five into x to the power five into x square minus x square minus one जो है इसको स्क्वायर माइनस वन स्क्वायर लिख सकते हैं, मतलब square minus b square formula से तोड़ने से a plus b into a minus b formula आ जाएगा, मतलब x plus one into x minus one आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट टर्म जो है, नेक्स्ट राशि जो है fifty x cube into x minus one, यहाँ पर two into five square x cube x minus one. यहाँ पर देखिए दोस्तों L.C.M लेने का टाइम में सभी से बेस ले लीजिए, यहाँ पर सभी संख्या में बेस टू है और हाईएस्ट पावर टू का हाईएस्ट पावर टू है इसलिए टू है। फिर थ्री बेस का हाईएस्ट पावर थ्री है, एक ही है इसलिए थ्री। उसके बाद फाइव बेस ले लीजिए, उसका हाईएस्ट पावर टू है, टू लिख लीजिए। उसके बाद एक्स बेस लीजिए, एक्स का हाईएस्ट पावर यहाँ पर फाइव है तो फाइव लिख लिया। उसके बाद एक्स प्लस वन एक बेस है, इसका हाईएस्ट पावर वन है। उसके बाद एक्स माइनस वन एक बेस है, उसका हाईएस्ट पावर वन ही है, इसलिए सभी बेज यहाँ पर लिख दिया और साथ साथ वो सबका हाईएस्ट पावर जो है, सर्वोच्च घात जो है ये लिख दिया और गुना कर दिया। ये जो आंसर है यही हो गया आपका ये सब दिया हुआ राशि का L.C.M. दोस्तों अभी आते हैं L.C.M ऑफ फ्रैक्शंस, मतलब अंश बटे हर टाइप का जो संख्या रहता है, यानी भग्नांशों का L.C.M, Least Common Multiple यानी लघुत्तम समापवर्त्य क्या होता है, कैसे निकाला जाता है। दोस्तों इसके लिए एक रूल है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। फ्रैक्शन का L.C.M दोस्तों ऐसा एक संख्या होना चाहिए जिस संख्या को ये सभी नंबरों से डिवाइड करने से, भाग करने से पूर्ण संख्या आना चाहिए, यानी स्वाभाविक संख्या आंसर में आना चाहिए, मतलब भागफल में स्वाभाविक संख्या आना चाहिए, भागफल में कोई फ्रैक्शन नहीं आना चाहिए। तो दोस्तों इसका रूल है, ऊपर में बैठा दीजिए L.C.M ऑफ न्यूमरेटर, मतलब सभी अंशों का L.C.M ऊपर में बैठा दीजिए और नीचे बैठा दीजिए H.C.F ऑफ डिनोमिनेटर, सभी हरों का जितना संख्या है सभी संख्याओं का हर का H.C.F यानी Highest Common Factor. दोस्तों Highest Common Factor मैं बाद में बताऊंगा ये होता क्या चीज़ है। यहाँ पर two three four six four eight का Highest Common Factor मतलब सबसे बड़ा भाग जाने वाला कोई संख्या है नहीं, इसलिए वन है। और उसके बाद L.C.M जो है ये ऊपर में लिख दिया, तो ये हो गया दोस्तों आपका आंसर। कहने का मतलब है दोस्तों ऊपर में आपको सभी अंशों का जितना भी अंश है सभी अंशों का L.C.M लिखना है। जैसे यहाँ पर दोस्तों twelve by seventy, thirty two by forty five, sixty by ninety four, eighty by seventy two. तो यहाँ पर L.C.M ऑफ ऊपर का जितना अंश है बारह, बत्तीस, साठ, अस्सी, ये सब का L.C.M यहाँ पर मैं निकाल के दिखा देता हूँ कितना हो रहा है। ये आपको ऊपर में बैठाना पड़ेगा, मतलब अंश में बैठाना पड़ेगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, फ्रैक्शन का L.C.M निकालने का टाइम में सभी अंशों का, मतलब सभी संख्याओं का जितना अंश है सभी अंशों का L.C.M लेके ऊपर में बैठाना है और सभी संख्या का जितना भी हर है सभी हरों का H.C.F यानी महत्तम सम-, समापवर्त्य लेके नीचे बैठाना है, मतलब हर में बैठाना है। जैसे यहाँ पर दोस्तों मैं दिखा दिया ट्वेल्व, थर्टी टू, सिक्सटी और एट्टी का, यहाँ पर देखिए मैं डिवीजन प्रोसेस से करके दिखा दिया हूँ, पूरा लास्ट फर्स्ट से लास्ट तक गुना करके देखिए नाइन हंड्रेड सिक्सटी होता है उसका L.C.M सभी संख्याओं का। इसीलिए ऊपर में आपको बैठाना पड़ेगा, मतलब अंश में नाइन्टी, नाइन हंड्रेड सिक्सटी, नौ सौ साठ बैठा दीजिए। और भी नीचे में क्या होगा दोस्तों, H.C.F ऑफ मतलब लघुत्तम समापवर्त्य ये सभी नंबरों का। दोस्तों यहाँ पर डिवाइड करने का टाइम में आपको ध्यान देना चाहिए कि सभी अंकों में सभी संख्या में जाना चाहिए, मतलब कॉमन होना चाहिए। लेकिन लसागु में क्या होता है, मतलब L.C.M में क्या होता है, किसी एक संख्या में जाने से दो संख्या में जाने से हो जाता है, लेकिन H.C.F का टाइम में सारी संख्या में भाग जाना पड़ेगा अगर आप भाग पद्धति से निकाल रहे हैं तो। तो यहाँ पर कोई संख्या भाग नहीं जा रहा है, इसका मतलब है H.C.F यानी महत्तम समापवर्त्य वन है, इसलिए नाइन हंड्रेड सिक्सटी बाई वन, इसका मतलब है इसका आंसर नाइन हंड्रेड सिक्सटी।
अभी दोस्तों इस टॉपिक्स में नेक्स्ट में अभी ये बता देता हूँ आप लोग को Highest Common Factor यानी H.C.F महत्तम समापवर्त्य क्या होता है ये बता देता हूँ दोस्तों। इसको बंगाली में গরিষ্ঠ সাধারণ উৎপাদক या গরিষ্ঠ সাধারণ গুণনীয়ক भी बोलता है, मतलब गोसाऊ या तो गोसागु भी बोलता है। तो दोस्तों ये क्या चीज़ होता है मैं बता देता हूँ। ये उसका जस्ट अपोजिट टाइप का होता है, उल्टा तरीके का होता है। यहाँ पर आप लोग दोस्तों नाम से ही आप लोग पता कर सकते हैं। दोस्तों mathematics का किसी भी टर्म को, किसी भी वर्ड को आप उसी का हिसाब से तोड़ के उसी से ही आंसर निकालिए। ये दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या होता है, हाईएस्ट महत्तम, गरिष्ठ मतलब सबसे बड़ा, बिगेस्ट, इसका कहने का मतलब है बिगेस्ट, सबसे बड़ा, हाईएस्ट महत्तम। उसके बाद दोस्तों कॉमन, कॉमन कहने का मतलब है पहले ही बता दिया हूँ, साधारण मतलब फॉर ऑल वैल्यूज, सभी के लिए प्रयोज्य होना चाहिए, सभी के लिए एप्लीकेबल होना चाहिए। उसके बाद फैक्टर, फैक्टर दोस्तों क्या होता है आप लोग को मालूम है, उत्पादक होता है, जो कि किसी भी एक संख्या तोड़ने में उसको तोड़ के किसी भी एक संख्या को किस किस संख्या का विभाजक का रूप से हम लिख सकते हैं, मतलब किस किस संख्या से वो संख्या डिविजिबल है उसको ही बोलता है डिवाइजर। तो दोस्तों ये पूरा टर्म में ये इस तरह आ गया कि किसी भी कितना भी संख्या हो जाए, कितना भी संख्या हो, सभी संख्याओं को भाग किया जाए, पूरा भाग मिल जाए, मतलब भाग करने से कोई रिमाइंडर नहीं बचे और आंसर में नेचुरल नंबर मतलब होल नंबर पूर्णांक आए, पूर्ण संख्या मिल जाए आंसर में, तो भी उस संख्या को सबसे बड़ा होना चाहिए वो संख्या, उसको ही H.C.F बोलता है, Highest Common Factor। मतलब it is the large common and largest value, मतलब biggest divisor, that mean it is biggest common value by which all given number can be divided fully, that is fully divisible. कहने का मतलब है दोस्तों जितना भी संख्या दिया हुआ है ये सारी संख्या को भाग जाना चाहिए, संख्या से नहीं। L.C.M में उसी सारी संख्या से भाग जाना सबसे छोटा होता है और H.C.F में उसका उल्टा होता है, सभी संख्या को भाग जाने वाला सबसे बड़ा संख्या निकालना है। जैसे दोस्तों अगर H.C.F of 20, 36, 64 और 98 निकालने के लिए आपको बोला गया है, तो बाई फैक्टराइजेशन प्रोसेस से पहले उत्पादक प्रोसेस पद्धति से किस तरह होता है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों 20 को हम लोग लिख सकते हैं two into two into five, मतलब two cube into five. Thirty six को हम लोग लिख सकते हैं टू इंटू टू, उसके बाद इंटू थ्री इंटू थ्री, इसका मतलब है two square into three square. Sixty four को लिख सकते हैं two into two into two into two into two into two, मतलब two to the power six, मतलब टू सिक्स टाइम्स है। 98 को हम लोग लिख सकते हैं मतलब फैक्टराइजेशन करके। दोस्तों आप लोग भाग पद्धति से उसका फैक्टराइजेशन कर लीजिएगा। Two into seven into seven मतलब टू इंटू सेवन स्क्वायर लिखा जाता है। अभी दोस्तों H.C.F में क्या करना है, कॉमन देखना है, मतलब जितना भी संख्या यहाँ पर चार पीस दिया हुआ है, चारों संख्या में कॉमन होना चाहिए, सभी में प्रेजेंट रहना चाहिए। यहाँ पर दो बेज सभी में प्रेजेंट है और L.C.M में हाईएस्ट फैक्टर बैठाया था, लेकिन यहाँ पर पावर में लोएस्ट फैक्टर, लोएस्ट पावर बैठाना पड़ेगा। सबसे कम पावर घात यहाँ पर वन है, टू का पावर वन घात है, इसलिए two to the power one मतलब इसका आंसर है टू। अभी देखिए दोस्तों ये टू से ये सारी चारों संख्या टू से पूरा डिविजिबल है, मतलब टू से ये चारों संख्या को आप आसानी से भाग कर सकते हैं और भाग भी पूरा मिल जाएगा, मतलब कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा, कोई दशमलव संख्या नहीं आएगा, ऊपर में पूर्णांक संख्या आएगा, पूर्णांक आएगा। दोस्तों ये देखिए मैं बाय डिवीजन प्रोसेस ये दिखा देता हूँ आप लोगों को। डिवीजन करने का टाइम में, H.C.F निकालने का टाइम में दोस्तों एक चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए कि सभी संख्या में यहाँ पर देखिए H.C.F टू निकला है, क्योंकि सभी संख्या में भाग जाना चाहिए। जो कि दोस्तों हम लोग तो L.C.M का टाइम में किसी दो संख्या या उससे ज़्यादा संख्या के भाग जाने से हो जाता है, लेकिन H.C.F निकालने का टाइम में, महत्तम समापवर्त्य निकालने का टाइम में सभी संख्या में भाग जाना चाहिए, जितना भी संख्या है सभी को भाग जाना चाहिए, मतलब कॉमन होना चाहिए। और दोस्तों इसका मतलब है H.C.F is the product of all common base taking the smallest power. Common base उसके साथ साथ सबसे छोटा पावर, सबसे कम घात हम लोग लूंगा, जो कि L.C.M में दोस्तों आप लोगों को दिखाई दिया होगा सभी बेस लेना पड़ा, कॉमन हो या नहीं हो सभी बेस लेना पड़ा, उसके साथ साथ बिगेस्ट पावर लेना पड़ा, सबसे बड़ा घात लेना पड़ा। लेकिन यहाँ पर H.C.F में उल्टा होता है, कॉमन होना चाहिए उसके साथ साथ सबसे छोटा पावर भी होना चाहिए, जो सबसे कम पावर है वही लिखूंगा। जैसे दोस्तों 112 का अगर हम लोग उत्पादक में करते हैं तो इस तरह हो जाएगा two to the power four into seven, thirty two मतलब बत्तीस को हो जाएगा two to the power five, forty six को इस तरह, यहाँ पर मतलब ऊपर में चार संख्या दिया हुआ है, एक सौ बारह, बत्तीस, छियालीस और सोलह। ये देखियो दोस्तों फोर्टी सिक्स को लिखा जाता है two into twenty three, sixteen को two to the power four लिखा जाता है। अभी H.C.F करने का टाइम है यहाँ पर देखिए जितना बेस कॉमन है दोस्तों, बेस तो सिर्फ टू ही कॉमन है और सबसे कम पावर टू का सबसे कम पावर यहाँ पर वन है, इसलिए टू टू the power one मतलब H.C.F वन है। अभी दोस्तों ये भाग प्रोसेस से मैं देख लीजिए, यहाँ पर सिर्फ दो से ही सभी संख्या को भाग कर सकते हैं, क्योंकि ये जो 23 बाद में निकल गया और कोई संख्या से सभी को भाग नहीं जाता है, क्योंकि 23 बच जाता है, इसीलिए सभी संख्या को सिर्फ टू से ही आप भाग कर सकते हैं। अगर कोई कैलकुलेशन में दोस्तों किसी भी ऐसा संख्या नहीं मिला जिसको, जिससे ये सारी संख्या को भाग जाए, तो आपको उस टाइम H.C.F वन ही पकड़ना पड़ता है, क्योंकि वन से सभी संख्या को तो भाग जा सकता है, इसलिए तब वन ही होता है। जब मतलब कोई कॉमन फैक्टर नहीं रहता है, साधारण उत्पादक नहीं रहता है, तो उस टाइम में वन पकड़ना पड़ता है H.C.F, highest common factor. अभी दोस्तों आते हैं H.C.F ऑफ फ्रैक्शन। किसी भी अंश बटे हर का जिस टाइप का संख्या रहता है, सभी संख्याओं का H.C.F क्या होता है, महत्तम समापवर्त्य क्या होता है। इसका दोस्तों जो रूल है, ऊपर में H.C.F ऑफ न्यूमरेटर, सभी अंक जितना भी संख्या है सभी संख्याओं का अंशों का H.C.F महत्तम समापवर्त्य ऊपर में बैठा दीजिए, मतलब अंश में, और जितना भी संख्या है सभी संख्याओं का हरों का L.C.M यानी लघुत्तम समापवर्त लेके नीचे बैठा दीजिए। यहाँ पर देखिए दोस्तों ऊपर में हो जाएगा H C F of जितना नंबर है, जितना नंबर मतलब ऊपर में है अंशों का H C F मतलब फोर नाइन और ट्वेंटी और सिक्स, ये सब का H C F ऊपर में होगा और नीचे में होगा L C M of six twelve twenty eight और थर्टी फोर जो कि नीचे में है मतलब अंश का। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मैं आप लोग को H C F निकाल के दिया है सबसे फोर नाइन ट्वेंटी और सिक्स ये सब का H C F कितना आ जाता है, ये वन हो जाएगा क्योंकि ऐसा कोई संख्या नहीं है जिससे ये चारों को भाग जाए, भाग किया जा सकता है, इसलिए वन है इसका H C F. और नीचे में ये देखिए दोस्तों सिक्स ट्वेल्व ट्वेंटी एट और थर्टी फोर का इस तरह करके डिवीजन पद्धति से, भाग पद्धति से आप यहाँ पर देखिए सारी गुना कर दीजिए फर्स्ट से लास्ट तक, ये जो हो जाएगा value two into two into three into one into one into seven into seventeen. ये करने के बाद ये जो वैल्यू हो गया ये हो गया L C M मतलब लघुत्तम समापवर्त। ये वैल्यू जो है वन फोर टू एट मतलब एक हज़ार चार सौ अट्ठाईस ये नीचे बैठा देना है। तो ये दोस्तों यही आंसर हो गया। इसका मतलब है सभी अंशों का H C F महत्तम समापवर्त ऊपर में बैठाना है, अंश में बैठाना है, और सभी हरों का लघुत्तम समापवर्त अंश में बैठाना है। तो दोस्तों इस तरह हो जाता है किसी भी अंश बटे हर टाइप का जो नंबर है वो सबका H C F. अभी आते हैं दोस्तों H C F of algebraic expression, मतलब कि किसी भी बीजगणितीय राशि का, ये सब में एक्स वाई जेड वगैरह रहता है पावर में, वो सब राशि का बीजगणितीय राशि का H C F यानी Highest Common Factor महत्तम समापवर्त आप किस तरह निकाल सकते हैं। दोस्तों देखिए सपोज आपको बोला गया है कि ये कुछ राशि यहाँ पर दिया हुआ है, मतलब algebraic expression 90 into x to the power six y square x plus one whole square sixty x cube y into x plus one one hundred twelve x square y to the power five into x plus one whole cube into x minus one. यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या हो रहा है, सभी टर्म को मैं एक एक करके फैक्टराइजेशन कर दिया हूँ। ये देखिए पहला टर्म को इस तरह लिखा जाता है, दूसरा टर्म को इस तरह लिखा जाता है, और तीसरा जो टर्म है कितना भी संख्या हो सकता है दोस्तों, दो से ज़्यादा संख्या होना चाहिए, मतलब दो से ज़्यादा संख्याओं का H C F और L C M निकलता है, जितना भी ज़्यादा क्यों ना हो जाए। अभी दोस्तों ये देखिए आप लोगों के सामने तीनों टर्म को मैं फैक्टराइजेशन करके दिखा दिया हूँ। अभी H C F लेने का टाइम में दोस्तों आपको सिर्फ एक चीज़ ध्यान में देना चाहिए कि कॉमन होना चाहिए, जितना भी बेस है सभी बेस में कॉमन बेस कौन सा है वो बेस लूँगा, और उसके साथ साथ कॉमन बेस का सबसे कम घात कौन सा है, सबसे लोएस्ट पावर कौन सा है वो ही लिखूंगा। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर बेस कॉमन में क्या है, टू है, और टू का पावर में सबसे कम में है वन, इसलिए two to the power one लिख दिया। अभी दोस्तों थ्री देखिए, थ्री बेस तीनों में कॉमन नहीं है, फाइव बेस भी नहीं है, सेवन बेस भी नहीं है, बाकी कोई चीज़ कॉमन यहाँ पर नहीं है संख्या में, एक्स कॉमन में है। तो देखिए दोस्तों एक्स बेस कॉमन ले लिया, लेकिन एक्स का सबसे कम पावर दोस्तों कितना है, टू है, इसलिए एक्स स्क्वायर लिख दिया। वाई बेस है सब में तो वाई लिख दिया, और पावर सबसे कम है वन, इसलिए y to the power one. X plus one base common है और उसका पावर है वन, और कुछ कॉमन नहीं है दोस्तों, यही हो गया इसका H C F मतलब Highest Common Factor.
Highest Common Factor अगर बोला जाए दोस्तों तो सभी कॉमन उत्पादकों का मतलब सभी H S H C F is the multiplication of common term with same base taking the lowest power. कहने का मतलब है दोस्तों सेम बेस से आपको कम घात का संख्या लेना है। जितना भी संख्या है सभी संख्या में से आपको कॉमन टाइप का जो बेस है, साधारण है, सभी में प्रेजेंट है, ऐसा बेस लेना पड़ेगा और साथ साथ सबसे कम पावर वाला लेना पड़ेगा, सबसे कम पावर आपको पकड़ना पड़ेगा। दोस्तों एक बहुत ही यूजफुल रूल है, ये रूल कुछ इस तरह है, L C M into H C F equal to number one into number two. मतलब किसी भी दो संख्याओं का गुणफल जो होता है ये दोनों का L C M और H C F का गुना करने से जितना होता है उसका बराबर होता है। मतलब किसी भी दो संख्या का गुणफल वो दोनों संख्या का लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्त का दोनों का गुणफलों का बराबर होता है। दोस्तों ये फॉर्मूला यहाँ पर देखिए 46 और 72 में मैं प्रूफ करके दिखा दिया हूँ। ये देखिए 46 का H C F जो होता है ये 2 होता है और L C M में यहाँ पर निकल के दिखा दिया हूँ 1656 मतलब 1656 होता है। तो दोस्तों ये दोनों गुना करने से ये देखिए कितना होता है 3312, 3312 होता है। उसके बाद दो दोनों संख्या दिया गया है 46 और 72, ये दोनों को गुना कर दीजिए, यहाँ पर देखिए सेम वैल्यू आ जाता है, मतलब 3312। इसका मतलब है किसी भी दो संख्या का गुना करने से डायरेक्टली जितना हो जाता है वो दोनों संख्या का L C M और H C F निकाल के गुना करने से भी सेम वैल्यू आता है। दोस्तों इस फॉर्मूला के आधार पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत सारे तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन यही फॉर्मूला यूज़ करके आपको निकालना है। जैसे मैं एक कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपको बोला गया है कि किसी दो नंबर का गुणफल गुण करने से, मल्टीप्लाई करने से 540 होता है और अगर L C M 90 है तो उसका H C F क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए L C M into H C F equal to number one into number two, का मतलब है 90 into H C F equal to number, दोनों नंबर गुना करने से 540 हो रहा है तो H C F इक्वल टू इस तरह 6 निकल जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों फॉर्मूला यही है, यहाँ पर कहीं दो वैल्यू दिया है, यहाँ पर तीन टर्म है, कहीं दो वैल्यू आपको दिया हुआ रहेगा तो तीसरा जो वैल्यू है आप आसानी से इस कैल-, इस फॉर्मूला से कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों दिया गया है if H C F and L C M of two numbers are 85 and one twenty, one thousand two hundred seventy five respectively, मतलब यहाँ पर H C F है पहला संख्या 85 और L C M है 1275, और अगर एक संख्या 255 है 200, if one number is 25 then find the other number, मतलब दूसरा नंबर क्या है आपको निकालना है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दिखाई दे रहा है L C M into H C F equal to number one into number two. तो यहाँ पर आपको L C M H C F दोनों दिखा दिया है, दिया हुआ है, इसलिए दोनों गिवन है, इसलिए यहाँ पर पुट कर दीजिए। उसके बाद एक नंबर दिया हुआ है टू फिफ्टी फाइव और नंबर टू आपको दिया नहीं है, यहाँ से आपको निकल जाएगा नंबर टू इक्वल टू ये दोनों गुना करके बारह सौ पचहत्तर इंटू एट्टी फाइव, ये दोनों गुना करके टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव से डिवाइड कर दीजिए, चार सौ पच्चीस इसका आंसर आप आ जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को तो बहुत सारे चीज़ बताना चाहता हूँ, लेकिन एक वीडियो में सारा चीज़ बताया नहीं जाता है। आप लोग को ऐसा ही वीडियो अगर देखना है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए हमारे साथ। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को एक ही वीडियो में बहुत सारे चीज़ आप लोगों को सारी जानकारी आप लोगों को दे दूँ, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाता है।